सर्दियों के मौसम में Bandagovi matar ki subzi अक्सर हम बनाया करते हैं, लेकिन इस तरीके से एक बार आप बना के देखिए, आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। Hello everyone, welcome to Kashyap's kitchen channel. आज हम बनाएंगे ढाबा स्टाइल Bandagovi matar ki subzi, जिसे बनाना बहुत आसान है। सिंपल स्टेप के साथ मैंने इसे बताया है, आप आसानी से फॉलो कर पाएंगे। सारे इंग्रेडिएंट्स बेसिक हैं जो कि आपके घर पे इजीली अवेलेबल होंगी। तो रेसिपी को पूरा ज़रूर देखिए और पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। इसे बनाने के लिए कुछ प्रिपरेशन किया मैंने, जिसमें यहाँ पे एक बड़े साइज़ के प्याज को फाइनली चॉप कर लिया है। 10 से 12 कली लहसुन को पील कर लेंगे। 2 हरी मिर्च ले लिए मैंने, इसकी क्वांटिटी कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। आधा इंच टुकड़ा अदरक का ले लेंगे और एक बड़े साइज़ के टमाटर को हम फाइनली चॉप कर लेंगे। इसके साथ ही यहाँ पे मैंने पत्ता गोभी को अच्छी तरह से काटने के बाद वॉश कर लिया है। ये देखिए, जितना बारीक आप इसे चॉप करेंगे ये सब्ज़ी उतनी ही लाजवाब बनेगी। इस तरह से मैंने इसे अच्छी तरह से क्लीन कर लिया है और पानी को निकाल लिया है। इसके साथ ही हमें इसमें मटर लगेगा, तो यहाँ पे मैंने 1/4 कप फ्रेश मटर ले लिया है। आप फ्रोज़न मटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम एक कूटनी लेंगे इस तरह से और इसमें हमें अदरक, लहसुन और हरी मिर्च को कूटना है। तो यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया है। अदरक को थोड़ा सा काट के ऐड करते हैं ताकि अच्छी तरह से वो इसमें कूटा जा सके। तो इस तरह से हम उसे क्रश कर लेंगे। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। स्पेशली ढाबा में इसी तरीके से बनाया जाता है सब्जियों को। अदरक लहसुन को इसी तरह से कूट के डाला जाता है, जिससे उसका टेस्ट काफ़ी यूनिक हो जाता है। तो ये टिप आप किसी भी सब्जी के साथ ट्राई कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा टेस्ट हो जाता है, अलग तरह का टेस्ट लगेगा आपको। तो यहाँ पे मैंने इसे कूट लिया है, ये देखिए। अब सब्जी बनाना शुरू करते हैं, जिसके लिए कढ़ाई में 2 टेबलस्पून सरसों का तेल गरम किया मैंने। तेल जैसे ही गर्म हो जाए इसमें डालेंगे आधा छोटी चम्मच अजवाइन। यहाँ पे मैंने ऐड किया है आधा छोटी चम्मच सौंफ। अगर आपको अजवाइन का टेस्ट ज़्यादा पसंद नहीं है तो उसकी जगह पे आप ज़ीरा ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे ऐड किया मैंने आधा छोटी चम्मच राई। इसके साथ ही यहाँ पे 1/4 छोटी चम्मच से भी कम हींग ऐड कर देंगे। सबको अच्छी तरह से लो टू मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे। मसाला चटक जाए तेल में। जैसे मसाला भुन जाए इसमें ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ प्याज और हमने जो मसाला कूट के रखा था अदरक, हरी मिर्च और लहसुन को, वो भी इसी स्टेज पे ऐड कर देंगे। इस कूटनी में 2 से 3 चम्मच पानी डाल के इसे साइड में रख लीजिए, हम इसका इस्तेमाल बाद में करेंगे। अब इन मसालों को अच्छी तरह से भून लेना है जब तक कि प्याज गुलाबी ना हो जाए। तो 1.5 से 2 मिनट का समय लगेगा आपको लो टू मीडियम फ्लेम पे। अब इसमें डालेंगे हम बारीक कटा हुआ टमाटर। प्याज जैसे ही गुलाबी हो जाए तुरंत इसमें टमाटर ऐड कर दीजिए। एक बार मिला लेंगे सबको। उसके बाद हम इसमें सारे सूखे मसाले डालेंगे ताकि टमाटर और सारे सूखे मसाले साथ साथ पके। तो यहाँ पे मिक्स कर लिया मैंने। अब सारे सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे धनिया ज़ीरा मिक्स पाउडर है मेरे पास, अगर आपके पास अलग अलग है तो 1 टीस्पून ज़ीरा पाउडर और 1 टेबलस्पून धनिया पाउडर डालिए। यहाँ पे ऐड किया है मैंने लाल मिर्च पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार और थोड़ी सी हल्दी पाउडर।
अब सबको अच्छी तरह से मिक्स करते हुए भून लेंगे और यहाँ पे गैस का फ्लेम बिल्कुल कम कर दीजिए ताकि मसाले जले ना। तो यहाँ पे हमने मिला लिया है। अब इसे कवर करेंगे हम लगभग 6 से 7 मिनट के लिए लो फ्लेम पे। 6 मिनट के लिए लो फ्लेम पे। तो यहाँ पे देखिए लगभग 6 मिनट हो गया है, मैंने कवर हटाया। अब इस स्टेज पे हम इसमें मटर के दाने ऐड कर देंगे। बाकी टमाटर और मसाले हम मटर के साथ ही भूनेंगे। इस स्टेज पे यहाँ पे लगभग 2 टेबलस्पून आप पानी ऐड कर दीजिए और इसे अच्छी तरह से मिला लीजिए। पानी डालने से मटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाएंगे, मसाले भी अच्छी तरह से भुनेंगे और उनका टेक्सचर बहुत अच्छा आ जाता है। तो यहाँ पे मैंने मिला लिया है। फिर से कवर करेंगे लो फ्लेम पे लगभग 7 से 8 मिनट के लिए। इतने में आप देखेंगे मसाले से तेल पूरी तरह से अलग हो जाएगा और मटर भी अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाएगा। तो लगभग 8 मिनट के बाद मैंने कवर हटाया है। आप देख सकते हैं पूरी तरह से तेल ऊपर आ चुका है। यहाँ पे आप चेक कर लीजिए मटर को और यहाँ पे मसाले का टेक्सचर आप देखिए, कलर कितना अच्छा आया है और खुशबू बहुत अच्छी आती है जब हम कूट के इसमें डालते हैं अदरक लहसुन को। तो यहाँ पे मसाला अच्छी तरह से भुन चुका है। तो इस स्टेज पे हम डालेंगे इसमें Bandagovi. Bandagovi को पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता और इसे बहुत ज़्यादा मशी करके हम पकाएंगे भी नहीं, हल्का सा क्रंची ही रखेंगे। तो यहाँ पे मसालों के साथ इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए और मिलाने के बाद हमें इसे फिर से कवर करना है लगभग 7 से 8 मिनट के लिए लो फ्लेम पे। Bandagovi में काफ़ी मॉइस्चर होता है तो वो रिलीज़ करेगा, उसके बाद हम इसे बिना कवर किए हुए पकाएंगे। तो यहाँ पे कवर कर दिया मैंने और ये देखिए लगभग 8 मिनट के बाद मैंने कवर हटाया है। यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ इसने कितना मॉइस्चर रिलीज़ किया है, ये देखिए। तो अब हम बिना ढके हुए इसे तब तक भूनेंगे जब तक कि इसका पानी सूख ना जाए। अगर आपको Bandagovi पूरी तरह से सॉफ्ट बनानी है तो एक बार मिक्स करने के बाद फिर से कवर कीजिए 5 मिनट के लिए, तो वो पूरी तरह से सॉफ्ट हो जाएगी। तो यहाँ पे देखिए लगभग 2 से 3 मिनट हो चुका है इसे भूनते हुए। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम के बीच है और यहाँ पे पानी पूरी तरह से सूख चुका है इसका। ये देखिए इस तरह से बनी हुई Bandagovi काफ़ी खिली हुई बनती है और उनका टेस्ट भी अच्छा आता है। तो जैसे ही पानी सूख जाए उस स्टेज पे इसमें गरम मसाला पाउडर ऐड कर देंगे, आधा छोटी चम्मच ऐड करेंगे इसमें बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती। सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। सब्जी यहाँ बिल्कुल तैयार है, बस इन दोनों को मिक्स कर लेना है हमें। मिलाने के बाद हम गैस का फ्लेम तुरंत ऑफ कर देंगे। बहुत ज़्यादा अब इसे भूनने की ज़रूरत नहीं है। इस तरीके से अगर आप इस सब्ज़ी को बनाते हैं तो काफ़ी खिली हुई और बहुत टेस्टी बनेगी। ये सब्ज़ी लंच बॉक्सेस के लिए भी बहुत अच्छी रहती है। आइडियली आप इसे पराठों के साथ सर्व कीजिए, ये बहुत टेस्टी लगेगी। तो यहाँ पे मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है और इसे गर्मा गर्म सर्व किया है। थोड़ा सा गार्निश कर देते हैं धनिया की पत्ती के साथ। और ये देखिए ये कितनी ज़्यादा टेम्पटिंग लग रही है। तो इस सब्ज़ी को बिल्कुल इसी तरह से एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। अगर ये रेसिपी अच्छी लगे तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें। मेरे चैनल पे आप पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। रेसिपी का इंग्रेडिएंट्स लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। तब तक के लिए stay healthy, stay blessed and thank you for watching.